25 साल के इस खिलाड़ी ने अगरकर से लिया पंगा। अब भरी जवानी में लेना पड़ेगा संन्यास, कभी नहीं मिलेगा टीम इंडिया में मौका। आखिर कौन है ये खिलाड़ी? इंग्लैंड टेस्ट सीरीज से किया इस खिलाड़ी को बाहर, सभी हुए हैरान। भारतीय cricket टीम में जगह बनाने के लिए देश के लाखों क्रिकेटर हर दिन घंटों मेहनत कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद कुछ ही ऐसे क्रिकेटर हैं जिन्हें टीम इंडिया की तरफ से खेलने का मौका मिल पाता है और उनमें से कुछ ऐसे होते हैं जो लंबे समय तक खेल पाते हैं। लेकिन मौजूदा टीम में एक ऐसा भी खिलाड़ी है जिसने स्क्वाड में शामिल किए जाने के बाद अपना नाम वापस ले लिया था। इसका खामियाजा उसे भुगतना पड़ सकता है। क्या है पूरा माजरा, आइए जानते हैं। भारतीय टीम साउथ अफ्रीका के दौरे पर थी। टेस्ट सीरीज के लिए सभी सीनियर खिलाड़ियों को टीम में जगह दी गई थी। स्क्वाड में 25 वर्षीय विकेटकीपर बल्लेबाज ईशान किशन का नाम भी था, लेकिन उन्होंने मानसिक स्थिति का हवाला देते हुए टीम इंडिया से अपना नाम वापस ले लिया था। उनका कहना था कि लंबे समय तक टीम के साथ रहने और प्लेइंग इलेवन में शामिल न हो पाने की वजह से उनका मानसिक संतुलन अस्थिर हो गया और उन्हें आराम चाहिए। किशन के इस फैसले के बाद अजीत अगरकर ने उनके स्थान पर के एस भरत को भेजा था। ईशान किशन ने मानसिक स्थिति अस्थिर बताकर टीम इंडिया से ब्रेक मांगा था। इसके बाद उन्हें केबीसी में देखा गया था। किशन के साथ केबीसी में भारतीय महिला cricket टीम की स्टार बल्लेबाज स्मृति मंधाना भी मौजूद थी। इस शो में किशन से काफी मजेदार सवाल पूछे गए थे, जिसका जवाब उन्होंने रोचक अंदाज में दिया था। ऋषभ पंत की इंजरी की वजह से ही टेस्ट में ईशान किशन और के एस भरत को टीम इंडिया में मौका मिला है, लेकिन अब पंत जहां तेजी से अपनी फिटनेस हासिल कर रहे हैं, वहीं दूसरे विकेटकीपर के रूप में के राहुल ने खुद को तैयार कर लिया है। ऐसे में पंत की वापसी और के राहुल की मौजूदगी के बाद ईशान किशन और के एस भरत को शायद ही भविष्य में टेस्ट फॉर्मेट में मौका मिले। ईशान किशन को लेके आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं।